Direct versus regular mutual fund. जब तक हम इन दोनों के बीच का डिफरेंस नहीं समझेंगे और ये नहीं समझेंगे कि कौन से इन्वेस्टर के लिए regular mutual fund अच्छा है और कौन से इन्वेस्टर को यूज करना चाहिए DIRECT mutual fund, तब तक mutual fund series के कंप्लीशन तक आप नहीं पहुंच सकते। आज के इस वीडियो में हम डिटेल में विथ डेटा विथ फैक्ट्स इसी पॉइंट पे बात करने वाले, कुछ ऐसा एनालिसिस आप सभी के सामने आने वाला है जिसको देख के आपको आने वाला है बहुत ही ज्यादा मजा। पर सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि रेगुलर और DIRECT mutual fund में डिफरेंस क्या होता है। देखिए, regular mutual fund वो mutual fund होता है जो आप किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू बाय करते हैं। एक एग्जांपल लेने की कोशिश करते हैं, we are also working as distributors, हम भी mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर है, ऑल ओवर द वर्ल्ड काफी सारे इन्वेस्टर्स को mutual fund में इन्वेस्ट करने में हेल्प कर रहे हैं। हम कभी भी अपने क्लाइंट से डायरेक्टली कुछ भी चार्ज नहीं करते, पर जब भी कोई क्लाइंट हमारे through as an distributor mutual fund में इन्वेस्ट करता है, mutual fund हाउस हमें उस इन्वेस्टमेंट के ऊपर कमीशन देता है और यही कमीशन हमारे लिए रेवेन्यू होने वाला है। ये होता है regular mutual fund. इसी के अगेंस्ट में अगर DIRECT mutual fund की बात करें, DIRECT mutual fund में इन्वेस्टर डायरेक्टली mutual fund के पास जाता है और mutual fund में इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करता है। क्योंकि DIRECT mutual fund में कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर इन्वॉल्व नहीं होता, वहां की ब्रोकरेज या फिर बोल दिया जाए एक्सपेंस रेशियो कंपैरेटिवली कम होता है और इसीलिए direct mutual fund regular mutual fund के कंपैरिजन में आधा परसेंट के आसपास सस्ते होने वाले हैं। हर एक mutual fund का रेशियो कितना सस्ता होगा वो completely scheme to scheme depend करेगा, पर रफली आधा परसेंट से लेके 0.75% का डिफरेंस हमेशा आता है regular mutual fund और DIRECT mutual fund के बीच में। पर हां, ये समझिएगा कि आधा परसेंट का डिफरेंस आएगा प्रोवाइड आपने सेम स्कीम में इन्वेस्ट किया है और साथ ही साथ आप अपना इमोशनल मैनेजमेंट कर पा रहे हैं। ये तो हो गई है बेसिक डेफिनेशन। अब डेटा के साथ एक एक चीज को समझना शुरू करते हैं। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B। इससे पहले कि हम वीडियो स्टार्ट करें, अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा। उसी के साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि हमारी टीम आपको mutual fund, इंश्योरेंस या किसी भी चीज में हेल्प करे, डिस्क्रिप्शन में आपको सारे के सारे लिंक्स और helpline नंबर मिलने वाले हैं। चलिए एक एक चीज को समझना शुरू करते हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है कि अगर हमने DIRECT mutual fund में इन्वेस्ट किया, प्रोवाइडेड हमारी स्कीम सेम है, ध्यान समझिएगा स्कीम सेम होना बहुत जरूरी है और इमोशनल मैनेजमेंट हम मेंटेन कर पा रहे हैं, हमें आधा परसेंट का फायदा होता है जब भी हम DIRECT mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं। बट यूजुअली हमें यह समझना पड़ेगा जितने भी लोग DIRECT mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं उनका सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होता है। गूगल बाबा को खोलते हैं, गूगल से पूछते हैं कि टॉप 5 mutual fund ऑफ 2021 या फिर टॉप 5 large cap fund, multi cap fund, mid cap fund of 2021 और इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करते हैं। ये जो सिलेक्शन का प्रोसेस है, ये इन्वेस्टमेंट प्रोसेस कम, मुझे सुसाइड प्रोसेस ज्यादा लगता है। क्यों, समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, पुराने डेटा को हमें जाके डिटेल में एनालाइज करना पड़ेगा। अभी मैं आपके सामने एनालिसिस कर रखने वाला हूं 2017 के मल्टी कैप के टॉप 5 फंड कौन से थे।
आप इधर चेकआउट कीजिए, नाम को छोड़ दीजिए, हमें सिर्फ उनकी रैंकिंग से मतलब है। रैंकिंग चेकआउट कीजिएगा कि 2017 के टॉप 5 मल्टी कैप फंड जिनकी रैंकिंग 1 टू 5 आपके सामने है, आने वाले सालों में 2018, 19 और 20 में उनका क्या हाल हुआ आप चेकआउट कर सकते हैं। जो नंबर 1 फंड था ना वो तो टॉप 10 का भी पार्ट नहीं बन पाया, और ये ऐसा नहीं कि सिर्फ 2017 में हुआ है। आपके आगे मैं 2018 के टॉप 5 मल्टी कैप फंड्स रखता हूं, आप इधर चेकआउट कीजिएगा। जो नंबर 2 फंड था वो अगले ही साल 10 के भी नीचे की रैंकिंग में जा चुका है। इसी तरीके से आप बाकी की भी रैंकिंग चेकआउट कर सकते हैं। और सिर्फ ऐसा नहीं कि 2017 और 2018 में हुआ, 2019 के भी टॉप 5 mutual fund आपके सामने ये रहे और आने वाले अगले साल में उनकी रैंकिंग क्या रही आपके सामने प्रेजेंटेड है। और सिर्फ ऐसा नहीं कि मल्टी कैप फंड्स में ही हो रहा है, मैं बाकी भी फंड्स आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। अभी मैं ना सबसे इंटरेस्टिंग कैटेगरी आपको दिखाता हूं, लार्ज कैप mutual fund. एक ऐसा mutual fund जो हमें लगता है कि काफी डिफेंसिव है, सबके रिटर्न्स हमें बराबर से ही मिलते हैं, हमारा ऐसा भ्रम होता है, उनके भी हम टॉप 5 mutual fund को चेक करते हैं। आप चेकआउट कीजिएगा 2017 के फंड और 2018 में जो नंबर 1 फंड था वो टॉप 10 फंड का भी पार्ट नहीं था 2018, 19 और 20 में। बाकी की भी रैंकिंग आप इधर कंप्लीट डेटा में चेकआउट कर सकते हैं। 2018 के टॉप 5 फंड्स को चेकआउट कर लेते हैं। लार्ज कैप कैटेगरी की हम बात कर रहे हैं, जो टॉप 5 फंड थे उनके आने वाले सालों में क्या हाल हुआ या क्या बुरा हाल हुआ आप चेकआउट कर सकते हैं। 2020 मतलब 2019 में इन्वेस्ट करे हुए टॉप 5 फंड्स का 2020 में क्या हाल हुआ आपके सामने कंप्लीट रैंकिंग है। इससे हमें यह समझ आ रहा है कि जो टॉप 5 फंड आज के दिन है, वेरी हाई प्रोबेबिलिटी कि आने वाले सालों में वो टॉप 5 को छोड़िए टॉप 10 का भी पार्ट नहीं बनाएंगे। मिड कैप कैटेगरी को नहीं देखा तो क्या देखा, 2017 के टॉप 5 मिड कैप कैटेगरी के फंड्स, नाम छोड़ दीजिए, नाम से हमें कोई मतलब नहीं पड़ता, हमें मतलब पड़ता है काम से। आपके सामने डेटा प्रेजेंटेड है। जो टॉप 5 थे ना, टॉप 5 छोड़िए, जो नंबर 1 था वो अगले 3 से 4 सालों में टॉप 10 का भी पार्ट नहीं बना। सोच के देखिए कितना बड़ा ब्लंडर करते हैं हम, सिंपली देखने की कोशिश करते हैं कि पीछे क्या हुआ है और जो पीछे होता है उसके बेसिस में ये समझ लेते हैं कि आगे भी वही होने वाला है। सबसे बड़ा mutual fund सिलेक्शन का ब्लंडर है, मिस्टेक है। 2018 में मिड कैप फंड्स टॉप 5 कौन से थे आप चेकआउट कर सकते हैं। आने वाले सालों में क्या हाल हुआ आपके सामने डेटा प्रेजेंटेड है। 2019 में सेम डेटा आपके सामने प्रेजेंटेड है, आप चेकआउट कर सकते हैं। मतलब हमने ये अभी तक ये समझ लिया है, अगर हमने blindly top 5 mutual fund select करें और उसमें इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करी सिर्फ इस एक क्राइटेरिया के बेसिस में कि किसके रिटर्न्स कितने थे, आगे हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा हो सकता है। और कितना धोखा हो सकता है ना, वो भी हमें एनालाइज करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपके सामने मल्टी कैप फंड के best performing fund, worst performing fund और एवरेज फंड के रिटर्न्स हर साल क्या रहे वो प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा हूं। आप इधर चेकआउट कीजिएगा। 2017 के ऊपर अभी नजर डालिएगा, जो एवरेज रिटर्न है वो 36% के आसपास के है, मैक्सिमम रिटर्न 48% के और लोएस्ट रिटर्न 25% के।
मतलब मैक्सिमम और लोएस्ट के बीच में तो 23% के आसपास का गैप है। हमने आधा परसेंट का DIRECT MUTUAL FUND में इन्वेस्ट करके बचा तो लिया, पर आधा परसेंट के स्टेक पे हम क्या लगा रहे वो हम समझ ही नहीं पा रहे। सबसे बड़ा अजम्पशन DIRECT MUTUAL FUND में ये होता है कि आप वही सेलेक्ट करने वाले हो जो आपका एडवाइजर या डिस्ट्रीब्यूटर सेलेक्ट करेगा, जिसके पास शायद कुछ एक्सपीरियंस, कुछ डिग्री, कुछ प्रोफेशनलिज्म भी है। उसी के साथ साथ अगर हम 2018 की बात करें, सेम डेटा आपके सामने प्रेजेंटेड है और डिफरेंस यहां पे भी आपको 10% से ऊपर मिलने वाला है। कंप्लीट डेटा आपके सामने आ चुका है। नेक्स्ट बात करते हैं लार्ज कैप की। लार्ज कैप में यूजुअली इन्वेस्टर्स को क्या लगता है, कोई सा भी mutual fund ले लो, रिलायंस, इन्फोसिस, एचडीएफसी, एचडीएफसी बैंक, यही तो शेयर्स मिलने मुझे लार्ज कैप mutual fund में, क्या ही फर्क पड़ जाएगा, कितना फर्क पड़ेगा ना, वो आपके सामने डेटा प्रेजेंटेड है। 2017 में एवरेज में और मिनिमम में 10% का डिफरेंस था और एवरेज में और मैक्सिमम में 8% का डिफरेंस था और मैक्सिमम टू लोएस्ट में बात करें तो ऑलमोस्ट 18% के आसपास का डिफरेंस, सिर्फ एक साल की बात कर रहा हूं। कहां हम आधा परसेंट बचाने के पीछे भाग रहे हैं और कहां हम बहुत बड़ा अपना लॉस करवा सकते हैं, हम समझ नहीं पा रहे। और ये ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही साल हुआ था, हर साल में आप कंप्लीट डेटा चेकआउट कर सकते हैं। और मिड कैप के डेटा का तो क्या ही कहना, आपके सामने प्रेजेंटेड है 2020 में मिनिमम रिटर्न्स थे वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड के 5%, मैक्सिमम रिटर्न्स थे 43%, 38% का डिफरेंस। इतना तो ना आप डायरेक्ट में इन्वेस्ट करते हुए 50 साल 100 साल भी इन्वेस्टमेंट कर दोगे तो आपका नहीं बचेगा जितना आपका एक ही साल के गलत डिसीजन में लग सकता है। उसी के साथ साथ एवरेज रिटर्न्स की बात करें तो एवरेज और वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड में भी रफली 15% के बीच का डिफरेंस है। डेटा आपके सामने प्रेजेंट हो रखा है। यहां पे हमने क्या समझा, हम डायरेक्ट के पीछे भाग तो लेते हैं पर अगर हमें mutual fund का सिलेक्शन करना नहीं आता तो हमारा बहुत बड़ा ब्लंडर हो सकता है। इसमें मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहना चाहता कि मेरा सिलेक्शन नंबर 1 होगा, आपका सिलेक्शन बिल्कुल खराब होगा, ये मैं बिल्कुल भी नहीं कहना चाहता। पर हां, मैं ये बिल्कुल कहना चाहता हूं कि अगर आप प्रॉपर प्रोसेस को फॉलो करते हुए mutual fund को सिलेक्ट करेंगे, शायद हमारा प्रोसेस थोड़ा सा बेटर हो जाए और हमारे एवरेज से ज्यादा रिटर्न्स मिलने की प्रोबेबिलिटी हो जाती है। एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, मैं भी आज के दिन एक डॉक्टर बन के सर्जरी कर सकता हूं और एक प्रोफेशनल डॉक्टर भी डॉक्टर बन के सर्जरी कर सकता है। एक्सीडेंट के चांसेस दोनों में ही होने वाले। आप किससे सर्जरी कराना पसंद करेंगे? आप मुझसे कराना पसंद करेंगे जिसको डॉक्टर से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशनल एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे डॉक्टर का डी भी नहीं पता, सर्जरी का एस भी नहीं पता, या फिर एक प्रोफेशनल से कराने की कोशिश करेंगे? I am very sure आप सभी प्रोफेशनल के पास जाने वाले हो और प्रोफेशनल की ही हेल्प लेने वाले हो। इवेंट मैनेजर की बात करते हैं। हमारे घर में कोई भी इवेंट होता है, हम इवेंट मैनेजर को हायर करते हैं, इवन आफ्टर नोइंग कि अगर हम इवेंट मैनेजर को हायर करेंगे कॉस्टिंग बढ़ जाएगी, बट फिर भी बिकॉज वो प्रोफेशनल है हम प्रोफेशनल सर्विस लेने की कोशिश करते हैं। लाइफ में हर एक काम हम एक प्रोफेशनल की हेल्प से करते हैं एक्सेप्ट investing, क्योंकि हमें ये लगता है कि भाई मेरा पैसा है, मेरे अलावा और कोई मैनेज कर ही कैसे सकता है। ये one of the biggest mistake होती है स्पेशली नए इन्वेस्टर्स की। यहां पे मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहना चाहता कि एक ऐसा इन्वेस्टर जिसको मार्केट में टाइम हो चुका है, जो मार्केट के उतार चढ़ाव को समझता है, इमोशनल मैनेजमेंट को समझता है और mutual fund के सिलेक्शन प्रोसेस को समझता है, उसको अपना mutual fund डायरेक्ट में नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए। ये गलत बात होगी। उसको करना चाहिए DIRECT MUTUAL FUND। ये तो वही बात होगी ना, अगर मेरी खुद की इवेंट मैनेजर की कंपनी हो और मेरे ही घर में कोई शादी हो, ऑब्वियसली वो इवेंट तो मैं खुद ही मैनेज करूंगा ना।
अगर आपको mutual fund सिलेक्शन का प्रोसेस पता है और आता है और आप खुद अपना प्रोसेस मेंटेन कर रहे हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए बिल्कुल आपको DIRECT MUTUAL FUND के पास जाना चाहिए। पर हाँ, अगर आप प्रोफेशनल नहीं है, किसी और काम में बिजी है, कोई और प्रोफेशन है, कोई और बिजनेस है और इस चीज को आप ज्यादा नहीं समझते, तो हमेशा आपको किसी ना किसी की हेल्प लेनी चाहिए। कभी भी एक पेनी बचाने के लिए पाउंड को स्टेक में मत लगाइए, आधा परसेंट बचाने के लिए अपना पूरा सौ रुपए का पोर्टफोलियो स्टेक में कभी भी मत लगाइए। और अभी तो हमने सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन की बात करी है, इमोशनल मैनेजमेंट की बात ही नहीं करी। एक एग्जांपल देने की कोशिश करता हूं, बहुत सारे ऐसे DIRECT MUTUAL FUND के इन्वेस्टर्स थे जिन्होंने 2015 से लेकर 2020 तक बड़े ही आराम से इन्वेस्टमेंट किया, आधा आधा परसेंट बचाया भी सही, और 2020 में 2013 के भाव में सब कुछ बॉटम पे बेच के निकल गए। सोच के देखिए, उन्होंने ढाई परसेंट तो बचा लिए, पर पूरा का पूरा रिटर्न्स उन्होंने खो दिया, मार्केट के बिल्कुल बॉटम में छोड़ के वो मार्केट से निकल गए और आज तक वो वापस से मार्केट में नहीं आ पाए। ये मैं नहीं बोल रहा, DIRECT MUTUAL FUND का डेटा बोल रहा है कि कितने रिडम्पशन DIRECT MUTUAL FUNDS में हुए हैं, स्पेशली मार्च और अप्रैल के बीच में भर भर के रिडम्पशन हुए और मेजॉरिटी रिडम्पशन जो इवन अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर अभी भी चल रहे हैं ना, DIRECT MUTUAL FUND के बहुत ज्यादा हो रहे हैं, क्योंकि वहां पे इमोशनली मैनेजमेंट करने के लिए आपके पास कोई भी नहीं होने वाला। और मैं अगर मेरी पर्सनल बात करूं तो 2020 के आपने शॉर्ट ब्लास्ट एसआईपी और एसआईपी डबल के वीडियो तो देखे ही होंगे, इसे ही कहते हैं इमोशनल मैनेजमेंट, जिसमें शायद एक प्रोफेशनल आपकी थोड़ी सी ज्यादा हेल्प कर सकता हूं। यहां पे मैं वापस से बताने की कोशिश कर रहा हूं, अगर आपको mutual fund सिलेक्शन का प्रोसेस आता है और इमोशनल मैनेजमेंट करना आता है तो आपको हमेशा DIRECT MUTUAL FUND के साथ जाना चाहिए। पर अगर नहीं आता तो एक प्रोफेशनल की हेल्प लेने में कोई भी दिक्कत नहीं है, एक गाइड की हेल्प लेने में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। सिर्फ आधा परसेंट बचाने के लिए हम पूरा का पूरा अपना पाउंड, मतलब सौ परसेंट का पोर्टफोलियो स्टेक में लगा दे, ये मुझे समझ थोड़ा सा कम आता है। साथ ही साथ हम हिस्टोरिक एग्जाम्पल की बात करने की कोशिश करें ना, देखिए महाभारत के समय में आपको एक एग्जाम्पल देने की कोशिश करता हूं। पांडव और कौरव दोनों की सेना में किसकी सेना बड़ी थी? ऑब्वियसली कौरवों की बड़ी थी और कौरवों की सेना में ज्यादा बड़े महारथी भी थे। उसी के साथ साथ अगर बात करी जाए ना अर्जुन की, अर्जुन से बड़े धनुर्धारी कौरवों के पास भी थे, चाहे वो भीष्म पितामह हो, चाहे वो गुरु द्रोण हो, चाहे कर्ण हो, वो कहीं ना कहीं अर्जुन को हरा भी सकते थे। उसी के साथ साथ हराना तो एक अलग बात है, अर्जुन ने तो महाभारत के स्टार्टिंग में ही अपने शस्त्र छोड़ दिए थे और कहा था कि मैं ये लड़ाई लड़ ही नहीं सकता। कंप्लीट विजय में, मतलब कौरवों की जीत और हार के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक जने थे, पांडवों के गुरु, पांडवों के गाइड श्री कृष्णा। यही इंपॉर्टेंस होती है किसी भी गाइड की। और अगर आपको किसी की हेल्प रिक्वायरमेंट नहीं भी है ना, तब भी ये काम तो बिल्कुल मत कीजिएगा कि टॉप फाइव mutual fund सर्च करे उसमें इन्वेस्ट कर दिया। ये तो वैसा ही होता है कि हमने पीछे देख लिया रियर व्यू मिरर पे कि यार पीछे की रोड बड़ी साफ है, बड़ी सपाट है, आराम से आगे भी सौ की स्पीड पे चल लो विदाउट नोइंग कि हमारे आगे ही गाड़ी खड़ी है। कभी भी रियर व्यू मिरर को देख के आगे ड्राइविंग नहीं होती। कभी भी पास्ट के टॉप फाइव फंड्स को देख के पास्ट एक साल में किसने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया इसको देख के आपने आगे इन्वेस्ट किया तो ये बहुत बड़ा धोखा आपके साथ हो सकता है। और अर्जुन की हम बात कर रहे थे ना, अर्जुन के साथ एक और स्टोरी है जो आपको समझाने की कोशिश करता हूं, आपको बड़ा ही मजा आने वाला है। I am very sure बहुत सारे लोगों ने महाभारत तो सुनी होगी, पर ये आगे वाली स्टोरी मिस हो चुकी होगी। देखिए, जब ये महाभारत की स्टोरी खत्म हो जाती है, श्री कृष्ण अपने अंत के करीब होते हैं। उस समय वो एक पेड़ के नीचे बैठे होते हैं, उनके पांव में एक तीर लगा होता है। वो अपनी सारी गोपियों को बुलाते हैं क्योंकि उनको पता होता है कि जितनी भी गोपियां थी उनके घर काफी ज्यादा होकर उजड़ चुके हैं, बिकॉज जो अभी भी लड़ाई चल रही थी या जितना भी अभी संकट आया था उसकी वजह से वो उनको हेल्प करना चाहते हैं। गोपियों को बुलाते हैं, हर एक गोपी को बहुत सारा धन देते हैं। धन तो दे देते हैं, पर उन्हें टेंशन होती है कि यार इतना धन लेके जाएंगे, रास्ते में कोई लुटेरे ने लूट लिया तो क्या। वो अर्जुन को बुलाते हैं, कहते हैं कि अर्जुन तुम सबसे बड़े महारथी हो, तुम सबसे बड़े धनुर्धरी हो, तुम्हें इन सारी गोपियों को अपने गांव तक पहुंचा के आना है और मेक श्योर करना है कि इनका जितना भी धन है कोई भी लुटेरे लूट ना सके। अर्जुन को भी घमंड, कहा कि कोई दिक्कत नहीं है श्री कृष्ण, मैं बिल्कुल इनको ले जाऊंगा और आप टेंशन ही मत लीजिए, जब मैं हूं तो आपको टेंशन लेने की बात क्या है। अर्जुन गोपियों के साथ जाता है और रास्ते में ही लुटेरे आते हैं, लूट के चले जाते हैं, अर्जुन को हरा के लूट के चले जाते हैं। मतलब क्या हुआ, इसके लिए ना एक दोहा भी बड़ा फेमस है, समय समय बलवान है नहीं मनुष्य बलवान, काबे अर्जुन लूटियो वही अर्जुन वही बाण। मतलब बाण भी वही थे, अर्जुन भी वही था, पर फिर भी लुटेरे लूट के ले गए बिकॉज उनके गाइड श्री कृष्ण उनके साथ नहीं थे। आई होप आज का वीडियो आपको थोड़ा डिफरेंट लगा होगा। आज तक आपने सिर्फ ब्लाइंडली यही सुना होगा कि आधा परसेंट बचाने के लिए आपको DIRECT MUTUAL FUND में चले जाना चाहिए। मैं भी कहता हूं कि जाना चाहिए, पर अगर आपको पर्सनली सिलेक्शन करना आता है और उसी के साथ साथ इमोशनल मैनेजमेंट भी आता है तभी जाना चाहिए। ब्लाइंडली ये सोचते हुए कि मुझे तो सिर्फ मेरा आधा परसेंट बचाना है, हम ब्लाइंडली DIRECT MUTUAL FUND में चले जाएं, 5 साल 10 साल 15 साल डाउन द लाइन एक सिंगल मिस्टेक आपको रियलाइज करा देगी कि यार इससे अच्छा तो हम किसी एडवाइजर की या डिस्ट्रीब्यूटर की हेल्प ही ले लेते हैं। अगर आपको हमारी टीम की कोई भी हेल्प चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको helpline नंबर और लिंक्स मिल जाएंगे। मैं कभी भी ये नहीं कहता कि मैं इंडिया का नंबर 1 डिस्ट्रीब्यूटर हूं, मैं नहीं हूं, मुझे पता है मुझसे भी बेटर होंगे और 100% है, पर मैं हमेशा ये जरूर कहता हूं कि मैं अपने इन्वेस्टर के लिए केयरिंग सबसे ज्यादा हूं। मैं कभी भी ऐसा काम नहीं करूंगा इन्वेस्टर्स के लिए कि मैं खुद तो करूं नहीं और उनको बोल दूं कि जाओ बेटा आप जाके कर लो। ऐसा आपको इस चैनल पे कभी भी नहीं मिलेगा। जितने भी पुराने मेंबर्स होंगे वो इस चीज से बड़े ही आराम से कनेक्ट कर पा रहे होंगे। अगर ये वीडियो अच्छा और डिफरेंट लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक happy investing and I will see you very soon.